सिंचेन ने चौप मेरे पर गुस्ता ना हो क्योंकि जो मैंने किया है न सायद वो चीज ना हो पाए क्योंकि गाइस सिंचेन ने मुझे बताया कि आज एरपोट में खुलाया है अपग्रेट टेलिपरोटेशन पॉर्टल ने मुझे बोला था किसी कार से आना लेकिन मेरे पूरे राश्टे में कहीं भी कार नहीं देखी जो भी कार देखी उसके पास उसके मालिक या कोई ना कोई रहता था चोरी करता तो पक्का मैं फर्स जाता अगर आप लोग इस चैनल पर नहीं हो तो वीडियो को लाइक करना चैनल को सस्क्राइब करना अगर उसी के साथ साथ बेल आइकन ओन कर दिना फिलाल न मैंने किसे से ये कार्ट फ्री में ले ली हाँ गाईज आप लोग ने सही सुना मैंने उस आदमी को बोला कि मेरे को बहुत बड़ी एमरजनसी है और उस आदमी ने मेरे को फ्री में ये दे दिया और बोला कि मुझे कल लाकर दे देना बट गाईज मैं क्या करूँ सिंचन ने मुझे कोई वीकल लाने को बोली थी तो मैं ये ले आया गाईज अगर अपग्रेड नहीं हो आना तो पक्का बता रहा हूँ सिंचन काफी जदो गुस्ता हो जाएगा एंड गाईज इसी के साथ साथ चॉप भी गुस्ता हो जाएगा क्योंकि जब जब पॉर्टल खुलता है न सिंचन एंड चॉप हमेशा मुझे बताते हैं अगर आज अपग्रेड नहीं तो क्या होगा यार क्या करूँगा मैं मेरे ख्याल से सिंचन तो बहुत गुस्ता करेगा एंड चॉप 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 क्या करेगा मतलब चॉप तो रोने लग जाएगा बट सिंचन नहीं रोएगा वो मुझे और कोई आइडिया बताएगा लेकिन मैं तो चाहता हूँ ये अपग्रेड हो जाएगा अगर अपग्रेड नहीं तो फिर दूसरी गारी ढुणनी पड़ेगी फिलाल गईज एरपोट के अंदर मैं आ चुका हूँ और आप लोग देख सकते हो एरपोट लोसंडोस का कितना ज़्यदा बड़ा है और आप लोग ज़रू बताओ कि ये अपग्रेड हो सकती है या नहीं मुझे लगता है कि गईज हो भी सकती है क्योंकि इसके अंदर 4 टायर भी है बड़ गाईज ये एक छोटा सा कार्ट है मतलब इसको कार्ट बोलते है और यार सिंचन ने मुझे बोला तो कोई वीकल यार मुझे नहीं बता अपग्रेड होगी कि नहीं ये सारा काम तो सिंचन नहीं बताएगा फ्रैंगल भी या ये आप साही चीज़ लेकि नहीं आये हो साहद ये अपग्रेड नहीं होगा है गाईज यार मैं क्या बताऊं सिंचन एक पर ट्राय करने में क्या जा रहा है अरे मैंने बोला ना साहद नहीं होगा एक पर ट्राय कर लो ऐसे अगर हो जाए तो बहुत अच्छा है और फ्रैंगल भी या है जब आप इसको अपग्रेड करोगे तो एक नई लोकेशन में पहुँच जाओगे एंड उसके बाद आपको और भी पॉर्टल ढूनने पड़ेंगे हाँ मुझे पता है सिंचन सिंचन मेरी फूरी करने वाला है सिंचन मेरी हल्प करेगा न अरे हाँ हाँ मैं आपके हल्प करूंगा फ्रैंगल भी अच्छा है कुछ भी हो जाए आज हमें गॉर्ट कर ले के जाना है हाँ मुझे पता है लेट्स गो गईज, अगर आप लोग भी चैनel पर नए हो तो वीडो को Λोलग करना चैनल को सस्क्राइब करना and guys like him करते हैं पूरे 200 like का to let's go, 200 like का तो आप करी सकते हो फिलाल आप एक like कर दो और उसके बाद एक like को यह कर देगा लेट्स गो चलते हैं अपग्रेड करने छलो अपग्रेड करो यह क्या सिंचन देख यह तो मुझे गॉल्फ कार मिल गई फ्रैंग भी यह वह गारी अपग्रेड होके गॉल्फ कार बन गई यह तो बहुत अच्छी बात है गाईज की फिलाहाल मेरे पास एक गॉल्फ कार आ गई अब मेरे को एक पॉर्टल ढूनना है फ्रेंगल भी आ है पॉर्टल ढूनना ही तो main काम है पॉर्टल मिल जाए तो सब काम easy हो जाएगा बात तो सही है सिंचैन गाईज पॉर्टल कहा मिलेगा अब मुझे यह देखना है पॉर्टल गाईस कोई भी चीज हो सकती है लाइक एक गेट टाइप इस्ट्रक्चर होगा एंड वो साथ पॉर्टल हो सकती है तो फिलाल गाईस मुझे पॉर्टल ढूनना है एंड सिंचेन ढूनना है यार फ्रैंगल भी या है यह देखो इस बिल्डिंग के एंट्री के पास एक गेट जैसा है साथ इससे अपगरेट हो जाए सिंचेन ऐसा थोड़ी होता है फ्रैंगल भी या हो सकता है योगि पहले ही आपने एक पॉर्टल यूस किया है उसके बाद जो भी पॉर्टल होंगे वो एक्टिबेट हो जाते है तेक पर ट्राय करने में क्या जा रहा है अपका गाइस सिंचन सही कह रहा है लेट्स गो एक पर ट्राय करके देखी लेता हूँ और एंड वेट ये क्या गाइस मुझे तो यार सिंचन ये तो अच्छी लग रही फ्रैंगल भी है गॉल्फ कार से तो बड़िया ही ना है देखो थोड़ी सी चोड़ी है बड़ी भी है कार तो बन गई कम से कम बात तो सही कह रहा है गाइस सिंचन मतलब हम धिरे धिरे अप्ग्रेड करते जाएंगे सिंचन अब क्या बोलता है पॉर्टल कहां पे होगा फ्रैंगल भी है सब कुछ महीं बताँगो तो आप क्या करोगी थोड़ा धूनो यार पट्रियों में क्यों चला रहे हो रोड में चलाओ ना पट्रियों में पॉर्टल थोड़ी रखा रहता है हाँ सिंचन देरा आइडिया सही है गाइस मेरे खाल से मुझे हाइवे में नीचे उतरना चाहिए और फ्रैंगल भी याँ हाइवे में मत उतरो आगे देखो आगे एक टरनल है टरनल पे जाके देखो साहे दबगरेट हो जाए ओए चॉप थोड़ा पागल करे का है गाइस याँ रस चॉप छाय令 में एक ट्राय कर नक्या जा रहा है नहीं फ्रैंगल भी है चॉप की बात क्यों माने चॉप तो पागल है ऐसे नहीं होता है सिंचन, हो भी सकता है फ्रैंगल भी है इसके अंदर तो आर्मर भी लगा है और गन भी लगा है और आगे देखो आगे तो बुल्डोजर वाली एक श्चील्ड भी लगी है ओ गाइज आप लोग देख सकते हो फ्रैंगल भीया की गाड़ी तो बड़ी पारफुल बन गई तो पारफुल है यह थो थोड़ी ज्यादा पारफुल है फ्रैंगल भी यह है देखो एपग्रेड होते जारी है गाइज आर मनना पड़ी है इसने घाड़ी बीदी और उड़ाया भी दिया वहा में गाइस मेरे गालसा मुझे एक और बार इसको टेक्सी को हवा में हमारी यह सेच में यह तो बहुत पारफुल है गाईज अगर आप लोग को यह साब अच्छा लग रहा देखने में तो वीडियो को लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना एंड लेट्स गो अभी आगे चलते हैं अरे राम से यार गाईज ट्रक को भी इसने थोड़ा बहुत हिला दिया था बागी चलते हैं अपग्रेट करने की जोड़त है लेट्स गो एंड इसके अंदर गन भी लगी है फ्रैंगल भी यह फटा फट अपग्रेट करो गाईज यार यह क्या सायद मेरी गाड़ी में भी आग लग गई फ्रैंगल भी यह जल्दी अपग्रेट करो जल्दी अपग्रेट करो यह जल्दी से मुझे पॉर्टल ढूनने दे पॉर्टल कहा हो सकता है कहा हो सकता है सिंचैन जल्दी बताना Frangle भी वह देखो सहाइद इसके अंदर पॉर्टल हो ट्राय करके देखो यर जलदी हाँ हाँ सही कह 일이 चा है तू लेट्स गो गाइस अब भी मैं । गाड़ी तो वही है संचन Frangle भी आ है गाड़ी तो वही है लेकिन यह देखो यह threat भी करती है और इसके उपर गण भी लगा हे वो भी लेजर वाला फायर करके देखो न हाँ यार बात तो सही है एंड यह क्या यह तो उससे भी जádha पौर्फुल है सिंजैन फ्रेगल भी है वही तो यह उससे भी ज़यादा पावोर्फुल है और हाँ यह बहुत बहुत ज़्याद है फ्रैंगल भी यह है देखा है यह होती है अफ्ग्रेडेशन की पावर गाइज आट टैलीपोर्ट का पावर आप लोग देख सकते हो इतनी पावर्फुल है यह वेट एक बार मैं इसको धक्का दूँ यार इसके लिए न गाड़ी को पर अटना बहुत बहुत ईजी है फ्रैंगल भी यह है मैंने बोला था ना अरे यह तो पाहर से नीचे चलागिया बाबा गाइज यार इतना भी नहीं फ्रैंगल भी इंच चड़द चड़द यह लोग की गाड़ी चड़द यार गाइस मैं वस पावर चेक कर रहा था और काफी ज्यादा पारफुल है वैसे फ्रैंगल भी है ये बता है पॉर्टल ढून के मैंने बहुत अच्छा किया नहीं बहुत तुने तो बहुत बहुत अच्छा किया सिंचन मानना पड़ेगा गाइस चौप और सिंचन हमेशा मिलके न मेरा हमेशा से अच्छा करते हैं काम और फ्रैंगल भी है पॉर्टल ढून गाइस पॉर्टल ही तो ढून रहा हूँ लेकिन मिलेगा तब न पॉर्टल फ्रैंगल भी है ऐसे तो नहीं मिलेगा है जिस तरह अब गाड़ी चला रही है तो कैसे मिलेगा गाइस मुझे कार ड्राइब करने आती तो है बट ये गाड़ी थोड़ी अजीव एंड थोड़ी पारफूल मलब बहुत ज़ादा आउट ओफ कंट्रोल हो रही है फ्रैंगल भी या है आपका में काम है पोटल ढूनना पहले पोटल ढूनन उसके बाद मस्ती सिंचैन तेरी सारी बाते सही है बट मैं क्या करूँ जब ये गाड़ी खुदी आउट ओफ कंट्रोल हो रही है फ्रैंगल भी या है वो सब छोड़ो पोटल ढूनो पोटल ऐसा ना हो कि पोटल बंद हो जाए और उसके बाद हमें अरी पास यही गाड़ी रह जाए सिंचैन बात तो सही है गाइस यार अगर हमें गौड कार नहीं मिलेगी तो अपग्रेट करने का फायदा क्या गाइस पहले तो मुझे यही देखना है कि मैं इसको अपग्रेट कहां करूँ फ्रैंगल भी यहाँ हाँ हाँ चले चले साइद यहाँ पे हमें पौटल लिख जाए गाइस यहाँ पे कुछ ऐसा हो जो गेट टाइप इस्ट्रक्चर हो जहाँ पे अपग्रेट करने के चांसे हो मैं वही पर ट्राय करूँगा अगर मैंने बाग के चगर में ट्राय किया ना तो मैंने टाइम वेस्ट काफी ज़ादा हो जाएगा फ्रैंगल भी यहाँ है अरे हाँ डायमेंड के सीजनों के साइड में चलो साइड यहाँ पे अपग्रेट हो जाए हो तो जाएगी वेट यार अराम से फ्रैंगल भी यहाँ यहाँ देखो यहाँ पे बहुत सारे गेट के स्ट्रक्चर है और उन में से गेट सारी पोल्टल कोई भी हो सकता है बात तो सही है सिंचन बागे गाईस आप लोग वीडियो एंजोई कर रहोंगे यह तो मुझे लगी रहा है अरे याँ सिंचन देख यार यह गाड़ी काफी जंप कर लेती है फ्रैंगल भी है अब जंप वालग क्यों बटन दबाती हो अरे सिंचन सही बोल रहा है यार गलती तो मेरी है वैसे गाईस अभी गाड़ी को बाहर निकाल लिया है फ्रैंगल भीड पीछे डैम हैक जोड़ी जन वेट पीछे डामेंड का सीनों कर गेट है एक बर इसमें ट्रैकर रहा है एक बर इसमें ट्रैकर लेता हूं वैसे भी पोर्टल आगे कहीं हो सिंचैन इतना भी न्यूयार वैसे आप लोग देख सकते हो फिलाल मुझे मिली एक मस्टैंग जो काफी जादा मस्त है इससे पहले जो मिली थी वह एक आर्मर कार थी लेकिन ये सूपर कार है सायद ये पॉर्टल हो सिंचैन एरे नहीं है यार पॉर्टल के पास ही थोड़ी प पॉर्टल मिले अरे धुनना पड़ता है फ्रैंगल भी यह सिंचैन वाला दिमाग लगाना पड़ता है गाइस बात तो सही कह रहा है वैसे सिंचैन सिंचैन कास गोड़कार मिल जाए फ्रैंगल मिल जाएगी गोड़कार दे दू गोड़कार दे दू सायद ये पॉर्टल ह मुझे मिल चूकी एक सूपरकार तो कि गौड़ कार रहा है इन Сपीड नहीं रही स्पीड गौड़ कर चली नहीं रही तो वीडियो को लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना एंड कमेंट में जरूरू बताना की गॉड़ कार कैसे लगी वैजे कमेंट में यह लिख देना गॉड का रोपी अपना नाम भी कमेंड में लिख देना ताकि मैं आपका कमेंट भी कर सकूँ आपके कमेंट का रिप्लाइ देके हाइट भी दे सकूँ तो गाइस चलो आज के लिए बस तक नहीं अब भी इस कार से कहां जाना अरे हाँ हाँ चौप मुझे पता है तो गाइस ठैंक्स वो रोचिंग बाई बाई